आज हम लोग स्टार्ट करेंगे लेक्चर फोर ऑफ दे लिविंग वर्ड सो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने नॉमन्क्लेचर के बारे में पढ़ा था नॉमन्क्लेचर में हम लोगों ने डिफरेंट टाइपस आफ नॉमन्क्लेचर के बारे में पढ़ा था polynomial, trinomial और binomial, ठीक है जो nomenclature हम follow करते है अभी पुरी दुनिया जो follow करती है उसका नाम है binomial nomenclature ठीक है, जो lineage ने दिया था जिसमें हम लोग genus और species को रखते हैं, वो पुरी चीज हम लोग वहाँ पर discuss कर चुके है अब हम लोग इस lecture में start करते है about taxonomic categories यह आपने पहले भी classes में पढ़ा होगा आपने यह kingdom, phylum, class, order, family, यह आपने पहले भी पढ़ा होगा, पहले भी सुना होगा वोई चीज को हम लोग थोड़ा सा revise करेंगे यहाँ पर, क्योंकि first chapter है बहुत basic है, तो बहुत सारी चीजे already इसमें पुरानी classes की है, कुछ नया नहीं है बढ़ इसको में समझना है इसमें से questions आते हैं, इस chapter में से ऐसा नहीं है easy chapter है तो question नहीं आएंगे 2-3 question नीट में इस chapter में से आएंगे तो classification involves hierarchy of steps in which each step represented taxonomic category इसको हम बोलते हैं hierarchy hierarchy मतलब जैसे कि दादा, दादा से आए, पापा, पापा से आए, उनके बच्चे आप लोग, ठीक है, इसको हम बोलते है hierarchy, ठीक है, तो ये एक hierarchy है जिसमें हर एक step को हम लोग एक rank बोलेंगे taxonomic category बोलेंगे all categories together constitute taxonomic hierarchy, पूरे को मिला कर हम बोलेंगे एक taxonomic hierarchy, each category represents a unit of classification हर एक category एक unit of classification है, एक group of organism occupying a particular category is called as taxon ठीक है, और एक group of organism जो एक particular category में है उसे हम बोलेंगे एक taxon, जैसे के mammalia, जैतने भी mammals है, वो class mammalia में आ जाएगा ठीक है, अब taxonomic categories की बात करेंगे हम लोग सबसे उपर आएगा हमारा kingdom kingdom, kingdom के बाद phylum या division, ठीक है दोनों word यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद class, फिर उसके बाद order, उसके बाद family, उसके बाद genus वो सबसे नीचे आएगा species, ठीक है, तो इस तरीके से हम किसी भी organism को classify करते हैं, ठीक है taxon में बात करें, इस एक्जामपल दे रहे हैं यहाँ पर taxon में, kingdom क्या हुआ, एनिमेलिया, फाइलम, एनिमल में फाइलम कौन सा है, कौर देटा class है, मैमेलिया order है, प्राइमेटा family है, हुमिनिडे genus क्या है, होमो और species क्या है, sapiens तो यह human का classification हो गया human का species क्या है, sapiens human का genus क्या है, होमो human का family क्या है, हुमिनिडे family, order क्या है, प्राइमेटा कौन सी class में आता है, human मैमेलिया में, कौन से फाइलम या डिविजन में आता है कौडडिटा, कौन से गीघंडम में, एनिमल एनिमेलिया कीड़म में ठीक है, तो यह कह एक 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 खामपल हो गया है जिसके तुरूअ हम लोग, ऐसे ही हम सारे और गव्यनिजम को ख्लासिटाई करते हैं species क्या है सबसे छोटा ठीक है जैसे कि माल लो हमारा species है तो उसमें सारे humans जो है उसका एक species है जैसे dogs में आप देखोगे अलग-अलग करीगी की dog मिलते है तो वो क्या है अलग-अलग species है और dog क्या है वो पूरा एक genus है ठीक है तो it is a group of closely related organism capable of interbreeding to produce fertile offspring closely related organism जैसे human सारे species है capable of interbreeding आप आप समें interbreed कर सकते है to produce fertile offspring it is the lowest category species जो है वो सबसे lowest category है जैसे यहाँ पर हम देखेंगे mango का species क्या है indica, potato का क्या है, tuberosum, nitrate का निगरम यह सारे नाम आपको याद करने ठीक है तो यह आपके genus species बहुत सारे organism के यहाँ पर जो है binomial name दिये हुए, scientific name दिये हुए है इसमें आप genus भी देख सकते हो, species भी देख सकते हो अब आता है genus, तो genus में क्या आएगा बहुत सारे species मिलकर एक genus बनाते है ठीक है it is the aggregates of close-leared species जैसे क्या आप देखोगे genus solenum, अब genus solenum में क्या देखोगे यह इसमे पोटेटो, यह भी solenum में आता है solenum tuberosum tuberosum क्या है species इसका species अलग है इसका species अलग है पर यह दोनों, एक ही genus में आते है genus का नाम क्या है solenum, solenum tuberosum is potato solenum lycopersicum is tomato तो पोटेटो, टोमेटो और बिंजल वो सेम जीनस में आते हैं बट इनका species अलग अलग है तो जीनस मतलब बहुत सारे species मिलकर एक जीनस बनाते हैं जैसे यहाँ पर आप देखोगे लाइन, पैंथरा, लियो, लिपर्ड, पैंथरा, पैरड़स, टाइगर, पैंथरा, टाइगर तो लाइन, लेपरड़, टाइगर तीनों का जीनस क्या है पैंथरा बट species अलग अलग है तो species सबसे common है, सबसे नीचे है और बहुत सारे species मिलकर जो है एक जीनस बनाते है यहाँ पर फैलिस का दिया हुआ है जीनस फैलिस, हाउस कैट, फैलिस डोमेस्टिकस और जंगल कैट, फैलिस कैयोस ठीक है तो यह दोनों एक ही जीनस में आते हैं पर इनके species अलग अलग है अब जीनस की उपर हम जाएंगे तो family अब बहुत सारे जीनस मिलकर एक family मिलाएंगे group of literate genera जैसे के family solenasi में genus solenum भी आ गया genus petonia भी आ गया और genus satura भी आ गया तो यह सारे जीनस है वो solenasi family में आ जाते हैं उसी तरीके से family felidae तो जिसमें genus panthera भी आ गया और genus phallus भी आ गया मतलब इसमें tiger lion भी आ गया और इसमें cat भी आ गया इससे पहले वाले में हम क्या देख रहे थे genus में यह tiger leopard और tiger lion का जो है genus अलग था यह अलग group में थे दोनों का genus बट यह दोनों genus मिलकर एक family बनाएंगे family felidae ठीक है उसके बाद बहुत सारी families मिलके क्या बनाएंगी order ठीक है order polymonials में family convalency family sonnally बहुत सारे plants आ गए इसमें हजारो टाइप के order carnivora जिसमें family felidae भी आ गई और family canidae भी आ गई ठीक है इसमें dogs भी आ गए tiger भी आ गया cat भी आ गया ठीक है यह हो गया order orders उपर जाएंगे तो बहुत सारे order मिलके क्या बनाएंगे class जैसे class में dicotylidini order polymonials order sapindles class mammalia में order primata और carnivora ठीक है man भी आ गया इसमें ठीक है और यह सारे जानवर भी आ गए तो जैसे हम उपर जा रहे है बहुत सारे चीज़े include होते जा रहे है अब बहुत सारे class मिलके क्या बनाएंगे एक phylum और division ठीक है जैसे division angiospum जिसमें dicots भी आ गए monocots भी आ गए phylum caudita में amphibians, reptiles, ape mammals यह सब एक phylum में आ गए जिसका नाम होगा phylum caudita ठीक है तो जैसे जैसे हम उपर जाते जा रहे बहुत सारी चीज़े एक group में आती जा रहे है अब बहुत सारे phylum मिलकर क्या बनाएंगे kingdom जो सब से उपर आ गया ठीक है जैसे kingdom plant जितने भी plants थे हमने देखा अलग-अलग species थी अलग-अलग genus थे अलग-अलग class थी अब जितने भी plants थे वो आगे kingdom plants में सब इसमें आ जाएंगे और जितने भी animals थे चाहिए dog, lion, cat, mammal, birds यह सब kingdom animals में आ गया ठीक है तो it is the highest category तो ऐसे ही है जो हमको धीरे-दीरे करके हम उपर बढ़ते गए ठीक है जैसे taxonomic categories with example kingdom animalia में यह सब आते kingdom animalia में यह सब आते phylum cordata में आप देखो cordata में यह insect निकल गया insect जो है वो cordates में नहीं आते वो non-cordates में आते ठीक है उसके बाद class mammalia में birds जो है वो mammals में नहीं आते बाकी यह सारे mammals में है उसके बाद order carnivora हम लोग carnivora में नहीं आते तो human निकल गया ठीक है यह सारे order carnivora में आएंगे उसके बाद family felidae family felidae में dog नहीं आएगा felidae family में cat आएगा lion आएगा tiger आएगा यह तीनों जो है उसके बाद जीनस पैंथेरा पैंथेरा में टाइगर और लाइन आएंगे कैट नहीं आएगा ठीक है और फाइनली अगर हम लोग बात करें स्पेशीज तो टिग्रिस तो टिग्रिस जो है वो टाइगर का है तो ये टाइगर का पूरा जो है क्लासिफिकेशन हो गया स्पेशीज क्या हो गई टिग्रिस जीनस पैंथेरा, फैमिली फैलिडी, कार्निवोरा मैमेलिया, कॉर्डेटा और किंग्डम एनिमेलिया ठीक है तो इस तरीके से बहुत अच्छी तरीके से हम लोगों ने इसको समझा कि किसी भी तरीके को हम कैसे क्लासिफाई करेंगे ठीक है ओर्गनिजम विद्ध टेक्सोनोमिक कैटिगरीज जैसे के अलग-अलग जैसे नाम दिये हुए है मैन का बालोजिकल नेम, जीनस, फैमिली ओर्डर उसी तरीके से हाउस फ्लाई का, मैंगो का, वीट का तो ये कुछ ऐसे एक्जम्पल से जिनका हमको पूरा याद करना है आपको क्श्छन किस तरीके से आएगा तो आपको फैंड करना है डिप्टेरा तो आपको देखना है तो इनका पूरा क्लासिफिकेशन आपको याद करना पड़ेगा इसमें से MCQ पक्का आएंगे टेस्ट में भी और फैनल एक्जाम में भी आ सकता है तो इसके बाद आता है नेक्स्ट कॉंसेप्ट और स्पिशिस जिसमें सबसे इंपोर्टन चीज है सबसे पहला कोशन क्या आता है profit is the fundamental unit of classification ये कोशन बहुत बाद पूछा जाता है chemical unit of classification क्या है species is a group of organism which are closely related structurally and functionally sharing a common gene pool gene pool मतलब तो सब genes जो है वो उस species में जो है इखटे हैं जैसे humans में अगर मैं eye color की बात करूँ तो black eye भी होती है, blue eyes भी होती है, brown eyes भी होती है, तो वो पूरा एक gene pool है, एक organism में एक ही होगी, या तो black होगी, brown होगी, या blue होगी, but humans में होता है, humans एक species है, तो उसको हम बोलते हैं gene pool, ठीक है कौन कौन सी genes आ सकती है, which can interbreed freely in nature and produce fertile offspring, interbreeding हो सकती है, humans आपस में breed कर सकते हैं, और जो उनके बच्चे पैदा होंगे, वो fertile होंगे, मतला वो और आगे चलके, आगे next offspring पैदा कर सकते हैं, natural environment, this concept of species is based upon reproductive isolation called biological concept, तो इसको हम बोलते हैं, biological concept of species, ही किस ने बताया, earnest mirror ने बताया, important interspecific hybrids, अब hybrids की बात करें हम लोग, दो तरह का hybrids हो सकते हैं, sterile hybrids और fertile hybrids, sterile मतलब होता है, जो बच्चे पैदा नहीं कर सकता है, वो तो बन गया, hybrid करके हमने बना दिया, उसके बच्चे नहीं हो सकते हैं, जैसे mule, आपने सुना होगा, between male donkey and female horse, female horse और male donkey से जो बच पैदा नहीं कर सकता, वो reproduce नहीं कर सकता, तो वो sterile है, उसी तरीके से ही नहीं, between male horse and female donkey, चीक है, यह sterile होंगे, यह आगे reproduce नहीं कर सकते हैं, कुछ fertile hybrids भी होते हैं, चीक है, under captive condition, यह natural condition में बने हैं, humans नहीं बनाएं, यह अपने आप, इनके बीच पर reproduction हुआ, और यह अपन आप बने हैं, यह human ने introduce किया है, मतलब, tygon, between male tiger and female lion, female lion और male tiger को mate कराया, तो जो बच्चा पैदा हुआ, उसमें दोनों के characters थे, tiger के भी और lion के भी, तो उसको हम उनों ने बोला, tygon, और यह आगे बच्चे पैदा कर सकता है, दोनों की properties के साथ, उसी तरीके से liger, liger में क्या male lion है, और female tiger है, ठीक है, तो liger जो है, वो दोनों, lion और tiger से बड़ा होता है size में, उसमें दोनों की characteristics से strength भी है, और speed भी है, जैसे हम बोलते है, lion जो है, उसमें ताकत जादा होती है, और tiger में speed जादा होती है, तो liger में इन दोनों की properties आ गई, और यह reproduce करके, आगे और liger बना सकता है, और बच्चे पैदा कर सकता है, बट अंडर captive condition मतलब human के निगरानी में, हमारे zoo में रखके हमने किया है, naturally नहीं हुआ है, ठीक है, यह हम लोगों ने introduce करके किया है, ठीक है, उसके बाद types of species, species जो हैं बहुत अलग-अलग type के हो सकते हैं, जिसमें से मैं आपको बता देता हूँ, जैसे first है, morpho species, species erected on the basis of morphological character, morphological character क्या होते हैं, जो हम लोग देखते हैं, जो हमको दिखाई दे जाता है, उसको हम बोलते हैं, morphology, कि बाई देखो, इसके कान लंबे हैं, इसकी पूच लंबी है, इसके पैर लंबे हैं, पैर छोटे हैं, इसके पैर चोटे हैं, इसके इक हर्ट है, दो हर्ट है, चार स्टमक है, एक स्टमक है, यह anatomical है, जो हम देख नहीं सकते हैं, बाहर से, जो हम बाहर से देख सकते हैं, दिजार, morphological character है, ठीक है, तो बहुत सारे दिये हुए, इनको आपको याद करना है, इसमें कोई logic नहीं लगेगा भाई, ठीक है तो इसमें सबसे important क्या है, allopatric species, बहुत बार पूचा जाता है, species having exclusive area of geographical distribution में, एक particular area में मिलते हैं, और यह भी पूचा जाता है, sympathetic species क्या, species having overlapping area of geographical distribution, मतलब, allopatric species मतलब, एक इधर रहेगा, एक इधर रहेगा, दोनों का separate area है, sympathetic मतलब, दोनों का एक overlapping area, इस area में वो भी मिलता है, यह भी मिलता, overlapping area है, ठीक है, parapetric क्या है, species with adjacent geographical ranges meeting in very narrow zone, ठीक है, इन में बहुत overlapping, बहुत कम है, ठीक है, तो यह सारे आपको याद करने हैं, ठीक है, इसमें कोई logic नहीं है, याद करने वाला है, तो आप याद करो, इसमें से दो-तीन जो है, आपको test में मिल जाएंगे, ठीक है, जब का first test होगा living world में, उसमें questions आ सकते हैं, तो यह आपको याद करना है, ठीक है, कोई भी इसमें कोई doubt हैता है, कुछ समझ में नहीं आता है, तो आप उसको live class में जरूर पूछो, और अपना doubt clicker करो, ठीक है, तो आगे का topic हम लोग next lecture में start करेंगे, ठीक है, thank you